नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे आबकारी विभाग की बहुत बड़ी भर्ती के बारे में, यानी कि दोस्तों आज की भर्ती है Excise Department की। इस भर्ती का दोस्तों नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और इस भर्ती के लिए दोस्तों मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों यदि आपका सपना है Excise Department में काम करने का और यदि आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं तो दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है। यदि दोस्तों आप अन्य राज्यों के हैं तो भी आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। आज की भर्ती के लिए क्वालिफिकेशन रखी गई है बारहवीं पास। और दोस्तों आयु सीमा की बात करें तो आज की भर्ती के लिए 18 साल से 33 साल तथा 18 साल से 38 साल तक वाले कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। इस भर्ती के लिए दोस्तों आपको 10 दिसंबर से अप्लाई करना है और इसमें सैलरी तो आपको बहुत ही बढ़िया मिलेगी। दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि प्रत्येक सरकारी नौकरी की रियल व ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो तो दोस्तों जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों भर्ती की पूरी इन्फॉर्मेशन समझने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहेगा। इस वीडियो में दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कि आज की भर्ती में किस किस पोस्ट की भर्ती है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए और इस भर्ती का लोकेशन क्या है। दोस्तों ये सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं आज की भर्ती से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो गाइज आगे बढ़ेंगे। जैसे बताया दोस्तों आज हम बात करेंगे आबकारी विभाग की भर्ती के बारे में, यानी कि दोस्तों आज की भर्ती है Excise Department की। इस भर्ती के लिए दोस्तों मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर पाएंगे। आज की भर्ती के लिए दोस्तों आयु सीमा की बात करें, एज लिमिट की बात करें तो इस भर्ती के लिए 18 साल से 33 साल तथा 18 साल से 38 साल तक वाले कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। और साथ ही साथ दोस्तों आपको कैटेगरीज वाइज आयु सीमा में छूट भी दी जाएगी। दोस्तों सैलरी की बात करें तो आपका पे स्केल होगा 19,500 से लेके बासठ हज़ार रुपये तक। और फीस की बात करें तो आज की भर्ती में दोस्तों आपको कैटेगरीज वाइज दो सौ पचास रुपये से लेके पाँच सौ रुपये फीस का भुगतान करना है दोस्तों। और डेट्स की बात करें तो इस भर्ती के लिए आपको 10 दिसंबर से अप्लाई करना है और इसकी दोस्तों लास्ट डेट है, क्लोजिंग डेट है 24 दिसंबर 2022, यानी कि आपको दो हफ्ते का टाइम मिलेगा दोस्तों इस भर्ती के लिए अप्लाई करने के लिए। और जब दोस्तों इस भर्ती में जहाँ तक अप्लाई मोड की बात है तो इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना है। टोटल वैकेंसीज की बात करें तो इसमें 200 वैकेंसीज है।
दोस्तों, जहाँ तक सिलेक्शन प्रोसेस की बात है तो इस भर्ती में आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा। इसमें आपके पास दसवीं स्टैंडर्ड के यानी कि टेंथ स्टैंडर्ड के क्वेश्चन आएंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएंगे। आपका एग्ज़ाम का डेट होगा 20 फरवरी 2022। दोस्तों, इसमें आपका एग्ज़ाम के बाद मेरिट लिस्ट बनेगा, उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तथा फिजिकल टेस्ट होगा और फाइनली आपका मेडिकल एग्जामिनेशन के माध्यम से आपका दोस्तों सिलेक्शन किया जाएगा। दोस्तों, ज़्यादा वैकेंसीज की बात है, पोस्ट की बात है तो इसमें भर्ती होने जा रही है एक्साइज कांस्टेबल की, यानी कि आबकारी आरक्षक की। क्वालिफिकेशन की बात करें तो इस भर्ती के लिए क्वालिफिकेशन रखी गई है बारहवीं पास। इसमें दोस्तों जहाँ तक आयु सीमा की बात है तो इसमें मैंने आयु सीमा के बारे में तो इन्फॉर्मेशन आपको दे दी है। जहाँ तक इस भर्ती में हाइट की बात है तो दोस्तों मेल कैंडिडेट की हाइट होनी चाहिए 167.5 सेंटीमीटर, चेस्ट होनी चाहिए मेल की 81 टू 86 सेंटीमीटर। इसमें 5 सेंटीमीटर का एक्सपेंशन अप्लीकेबल होता है दोस्तों। और फीमेल की हाइट होनी चाहिए एक सौ बावन पॉइंट चार सेंटीमीटर। आपको दोस्तों मैं इसका पैटर्न बता देता हूँ एग्जामिनेशन का, और यहाँ पे आप देखेंगे। पहले तो मैंने आपको बता दिया कि ये जो आपका पेपर होगा टेंथ स्टैंडर्ड का होगा, इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएंगे, हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, ठीक है दोस्तों। और इसका माध्यम इंग्लिश में होगा या हिंदी में होगा, जो भी दोस्तों आपको इजी लगता है, आ, जिस माध्यम में आप पेपर देना चाहते हैं वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें दोस्तों आपका पहला पेपर होगा सामान्य ज्ञान एवं तार्किक ज्ञान का, फोर्टी अंक का ये पेपर होगा। दूसरा पेपर होगा बौद्धिक क्षमता एवं मानसिक अभिरुचि का, तीस अंक का ये पेपर होगा। और तीसरा पेपर होगा आपका विज्ञान एवं सरल अंक गणित का, तीस अंक का ये पेपर होगा। तो टोटल ये आपका हंड्रेड यानी कि एक सौ अंक का पेपर होगा। दोस्तों भर्ती की नोटिफिकेशन आपको दिखा देता हूँ। ये दोस्तों देख सकते हैं भर्ती की नोटिफिकेशन ये हिंदी में प्रकाशित हो रखी है दोस्तों। अब बात करेंगे आज की भर्ती के लोकेशन के बारे में। तो दोस्तों आज की भर्ती का लोकेशन है मध्य प्रदेश और ये भर्ती एम्प्लॉय सिलेक्शन बोर्ड के द्वारा कंडक्ट की जा रही है दोस्तों। इस भर्ती के लिए दोस्तों जैसे बताया कि यदि आप मध्य प्रदेश में रहते हैं और अन्य राज्यों के हैं तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। इसमें दोस्तों आपका एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में आपका रजिस्टर होना, रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है दोस्तों। तो गाइज़ ये था शॉर्ट डिटेल आज की भर्ती का। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों यदि आप दूसरों का भला चाहते हैं तो इस वीडियो को अपने दोस्तों व जानकारों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you so much.